हे वीवर्स वेलकम बैक तो अब चैनल आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आपको भी टेराबुक्स एप में प्रॉब्लम आ रही है जब भी आप अपने अपको उपन करते हो तो यहां पर लिखा रहा है अकाउंट डज नोट एग्जिस्ट ऐसा कुछ लिखा रहा है जब उस अकाउंट को लोग इन करने की कोशिश करें तो यहां पर लिखा रहा है अकाउंट है ही नहीं यह तो इसका सोल्यूशन क्या है वह मैं पताऊंगा तो आज की वीडियो में कुछ स्टैप्स हैं जिससे यह प्रॉब्लम आप बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी नहीं तो यह प्रॉब्लम का रीजन यह भी होता है कि कबके भी आपका जो एप है वंडर मेंटेनर चाहता है जिसके कारण लोग इन में प्रॉब्लम आती है तो कुछ मैथरां को ट्राइ करना है जिससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी तो वीडियो को लाइक चुरूर करें और हमारे सब्सक्राइब करें ऐसे इंफ्रमेटिव और नॉलिजबल वीडियो देखने के लिए तो हम आगे अपने मुबाइल की स्क्रीन पे सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा अपने जो प्ले स्टोर एप है उसको उपन कर लेना है प्ले स्टोर एप को उपन करने के बाद यहां पर हमें अपने अब को सर्च कर लेना है यहां पर अप्टेट को अप्छिन देख रहा है तो जुरूर कर लिजेगा अगर हम और अप्टेट को आप्छिन नहीं देखेगा अधिक है तो एक बार अन्श् Datalog करें फिस सेटिंग को ऊ्पन कर लेना सब्सक्राइब histor में setting open करने के बाद connection and sharing पे जाना है यहाँ पे जाने के बाद reset wifi mobile network and bluetooth का option देखेगा हमें तो यहाँ पे हम इनको reset कर लेना है reset करने से कभी कभी यह problem solve हो जाती है तो यहाँ से back आजाना है तो back आने के बाद कुछ और important step है जिसके बाद आपके problem बिल्कुल solve हो जाएगी apps में आने के बाद यहाँ पे manage apps का option देखेगा इस पे click कर देना है तो यहाँ पे इस पे click कर देते हम इस पे click करने के बाद right side पे हमें three dots देखेंगे इन पे click करना है और यहाँ पे एक option देखेगा reset app preferences का इस पे क्लिक करना और इनको reset करने देना है इनको reset करने के बाद यहाँ पे हमें अपना app है जिस आप में problem आ रही है उसको search कर लेना है एप को मैंने यहाँ पे search कर लिए है इसकी storage पे आजाता हूँ storage पे आने के बाद storage का clear catch करना है clear data मत करिएगा clear data से आपका जो सारी important files है उसका delete होने का risk होता है इसके बाद app permission पे आना है app permission पे आने के बाद सारी जो permission उनको one by one enable कर देना है और ध्यान रखना है कि कोई भी permission यहाँ से deny नहीं करनी है one by one सारी permission को enable कर लेना है इसके बाद other permission को option देखेगा हमें यहाँ पे तो other permission पे जाने के बाद भी यहाँ पे सारी permission देखेंगी उनको enable कर देना है 6-7 जो भी permission देखेंगी उनको enable कर देना है इसके बाद restrict data usage को option देखेगा और यहाँ पे यह अगर off होगा तो इनको on कर देना है अगर यह already होना है तो दो मिनिट के लिए इनको off करना है और फिर on कर देना है यह सब करने के बाद एक पार डिवाइस को restart करें restart करने के बाद सारी आपकी problem solve वाजाएगी तो वीडियो को like चुरूट करें